Canon की बात करें तो वो दुनिया की सबसे बड़ी लीडिंग टेक कंपनीज में से एक है और देखा जाए तो वो नंबर 1 लीडर सिर्फ कैमराज में ही नहीं है, वो देखा जाए तो प्रिंटर्स, फोटोकॉपी मशीन और दूसरे काफी सारे इक्विपमेंट्स भी बनाते हैं। लेकिन canon और उसके कैमराज के बारे में कुछ ऐसी बातें हैं जो शायद आप लोगों को नहीं पता होंगे और वो काफी ज्यादा अमेजिंग होने वाली है। तो आज फ्राइडे फैक्ट्स में हम canon के बारे में कुछ ऐसे ही फैक्ट्स के बारे में बात करते हैं, जैसे कि जब canon थी ना वो एक्चुअली में फाउंड हुई थी जापान में, और जापान में जब फाउंड हुई थी तब इस कंपनी का नाम canon नहीं हुआ करता था, तब इसका नाम हुआ करता था precision optical industry corporation limited. और 1934 में इन्होंने कावान नाम का एक प्रोटोटाइप कैमरा बनाया था जो कि जापान का फर्स्ट 35 mm कैमरा था, और उसके बाद इस कंपनी का नाम जो था ना वो canon कर दिया गया। और आप लोगों को तो पता ही है कि दुनिया के जो दो सबसे बड़े लीडिंग कैमरा मैन्युफैक्चरर्स हैं वो है nikon और canon. लेकिन क्या आप लोगों को पता है कि शुरुआती दिनों में जो canon थी ना उसने nikon के साथ भी काम किया। मतलब यह है कि जब canon ने अपने कैमराज बनाए थे ना तो उनके लिए जो ग्लास यानी कि जो लेंसेज होते हैं ना वो nikon ने तैयार करे थे और वो nikon ब्रांडिंग के अंदर आते थे। तो शायद ये काफी एक इंटरेस्टिंग बात है कि nikon ने भी canon के लिए कभी लेंसेज बनाए हैं। और क्या आप लोगों को पता है कि दुनिया का सबसे एक्सपेंसिव canon का कैमरा कौन सा है? एक्चुअली मैं उसकी प्राइस आपको पहले बता देना चाहता हूँ। उसकी प्राइस है $45,000। एक्चुअली में ये 2006 में लॉन्च होने वाला एक पॉइंट एंड शूट कैमरा था जिसका नाम था canon i665, और इसके इतने महंगे होने की वजह यह है कि इसके अंदर 380 डायमंड जड़े हुए हैं। तो इतने सारे डायमंड्स डालने के बाद जो कैमरा है ना वो कुछ ज्यादा ही महंगा हो गया। और क्या आप लोगों को पता है कि जो canon का सबसे महंगा dslr camera है उसका नाम क्या है? वो है canon 1DX Mark II, और इंडिया में उसकी कीमत लगभग 4-5 लाख से स्टार्ट हो जाती है। तो आप खुद ही सोच सकते हैं canon 20,000 रुपए से लेके 5-6 लाख तक के कैमरास केवल dslr की रेंज में बनाती है। इसके अंदर हम सिनेमा कैमरास को तो गिन भी नहीं रहे हैं। और अगर हम बात सिनेमा की करें तो क्या आप लोगों को पता है कि जो canon है ना उसको अपनी टेक्नोलॉजी और लेंसेज के लिए एक अकेडमी अवार्ड भी मिला, जैसे कि उसे मैक्रो जूम लेंस के लिए ऑस्कर अवार्ड दिया गया था। यहाँ तक कि एक और अकेडमी अवार्ड भी canon को इसलिए दिया गया था क्योंकि उसने स्पीड मोशन पिक्चर्स के लिए एक स्पेशल लेंस क्रिएट किया था। तो अपने लेंसेज के कारण वो कुछ ज्यादा ही पॉपुलर है और आज की डेट में देखा जाए तो फिल्म इंडस्ट्री में भी canon के लेंसेज का यूज किया जाता है। और शायद आप लोग तो सभी जानते हो कि canon अपने कैमरास के लिए कुछ ज्यादा ही पॉपुलर है, लेकिन क्या आप लोगों को पता है वो कैमरा बिजनेस से अपना मेन प्रॉफिट नहीं कमाती। एक्चुअली में जो canon है ना उसका जो 40% रेवेन्यू होता है ना वो आता है उसके कैमरा बिजनेस से, लेकिन बाकी का जो 60% आता है ना वो आता है उसकी फोटोकॉपी मशीन से, कंप्यूटर प्रिंटर से और जो मेडिकल इक्विपमेंट है ना तो दूसरे बिजनेस से वो ज्यादा पैसा बनाती है बजाय कि एक कैमरा बिजनेस के। और अब मैं आपको काफी एक इंटरेस्टिंग बात बताने वाला हूँ जो शायद आप लोगों को पता नहीं होगी। आप लोगों को तो पता है कि एप्पल के पिछले CEO और फाउंडर स्टीव जॉब्स थे, लेकिन क्या आप लोगों को यह बात पता है कि उनका canon में काफी ज्यादा इंटरेस्ट है? एक्चुअली में 2010 में उन्होंने कोशिश करी थी canon को खरीदने की, लेकिन जब ये बात स्टॉक मार्केट में चली गई तो canon के जो स्टॉक प्राइसेस थे वो कुछ ज्यादा ही तेजी से बढ़ गए और उसके बाद जो canon को खरीदने की जो डील थी ना वो कैंसिल हो गई।
और कुछ लोग तो ये भी कहते हैं कि canon को स्टीव जॉब्स इसलिए खरीदना चाहते थे क्योंकि वो canon की जो टेक्नोलॉजी, जो लेंसेज है ना, उन्हें वो आईफोन में इंप्लीमेंट करना चाहते थे ताकि जो उनका जो आईफोन है ना वो DSLR level की फोटोग्राफ्स निकाल सके। तो कुछ ऐसा होने वाला था, लेकिन हमें ये चीज़ कभी देखने को नहीं मिली। लेकिन अच्छी बात है कि canon के जो कैमराज है ना तब से लेके अभी तक काफ़ी ज़्यादा इंप्रूव हो गए हैं। और क्या आप लोगों को पता है कि जो canon है ना वो कैमराज से हटके एक वर्चुअल रियलिटी हेडसेट पे भी काम कर रहा है और उसने एक प्रोटोटाइप भी तैयार कर लिया था जो कि 120 डिग्री का वर्चुअल रियलिटी वर्ल्ड को शोकेस कर सकता था। लेकिन देखा जाए तो अभी तक ये जो VR headset है ना ये मार्केट को हिट नहीं कर पाया है और अब देखना होगा कि ये मार्केट में कब आता है। और अगर आप लोगों को जानना है कि जो वर्ल्ड वाइड कैमरा का जो मार्केट शेयर है वो कितना है canon का, तो वो है 49.1%। और जो सेकंड नंबर पे जो कंपनी आती है डिजिटल कैमरा मार्केट में वो आती है nikon, जिसका जो मार्केट शेयर है वो है 24.9%। और इसके बाद नंबर आता है सोनी का, जिसका जो मार्केट शेयर है वो है 13.3%। तो आप देख ही सकते हैं कि canon का जो मार्केट शेयर है ना वो कितना ज्यादा है। तो ये थे कुछ इंटरेस्टिंग फैक्ट्स canon के बारे में। बाकी आप लोगों को canon, nikon और सोनी में से कौन सा कैमरा ज्यादा पसंद है ना, तो ये बात नीचे कमेंट में बताना बिल्कुल भी ना भूलना। Thank you आपका वीडियो देखने के लिए। मैं आपसे मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में। Good bye.